नमस्कार, मैं प्रिया धड़ाधड़ तीस खबरों में आपका स्वागत है। चले जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। कोरोना वायरस के खिलाफ देशव्यापी टीकाकरण अभियान ने रविवार यानी 16 जनवरी को एक साल पूरे कर लिए। इस पूरे एक साल के दौरान टीके की करीब एक करोड़ खुराक दी गई है। इस मौके पर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने टीकाकरण अभियान को दुनिया में सबसे सफल अभियान बताते हुए पीएम मोदी की प्रशंसा की। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने रविवार को कहा कि आम आदमी पार्टी उन्नीस के बाद से देश की सबसे ईमानदार पार्टी है। यह दावा करते हुए ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी पार्टी को ईमानदारी का प्रमाण पत्र दिया है। केजरीवाल इन दिनों गोवा में पार्टी के लिए जोर शोर से प्रचार कर रहे हैं। पंजाब विधानसभा चुनाव की गहमा गहमी के बीच संयुक्त किसान मोर्चा ने बड़ा फैसला किया है। किसान मोर्चा ने दो टूक कहा है कि पंजाब विधानसभा चुनाव लड़ने वाले किसान संगठन अब संयुक्त किसान मोर्चा का हिस्सा नहीं होंगे। केंद्र के तीन कृषि कानून के खिलाफ आंदोलन की अगुवाई करने वाले एसकेएम ने शनिवार को यह जानकारी दी है। भारत में कोरोना संक्रमण की रफ्तार धीमी पड़ी है। कल की तुलना में आज सिर्फ़ तीन हज़ार अधिक नए मामले सामने आए हैं। आपको बता दें कि तीन दिनों में यह ट्रेंड देखा जा रहा है। कल जहाँ दो लाख अड़सठ हज़ार मामले सामने आए थे, वहीं आज महामारी के दो दशमलव सात एक लाख केसों की पुष्टि हुई है। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के मुताबिक देश में अभी पंद्रह लाख पचास हज़ार तीन सौ सतहत्तर एक्टिव मामले हैं। आपको बता दें कि एक्टिव केस का प्रतिशत चार दशमलव एक आठ है। गणतंत्र दिवस परेड की रिहर्सल से पहले दिल्ली पुलिस ने शनिवार को ट्रैफ़िक एडवाइजरी जारी की। इसके मुताबिक 17 जनवरी से 21 जनवरी तक सुबह 9 बजे से दोपहर 12 बजे तक राजपथ रफी मार्ग, राजपथ जनपथ, राजपथ मानसिंह रोड और राजपथ सी हेक्सागन पर आवाजाही बंद रहेगी। विजय चौक से इंडिया गेट मार्ग भी यातायात के लिए बंद रहेगा। दिल्ली और मुंबई भारत के दो ऐसे शहर हैं जहाँ कोरोना के सबसे अधिक मरीज़ सामने आ रहे हैं। दोनों शहरों ने अपने कोविड ग्राफ को पूरी तरह से बदल दिया है। हालाँकि अब मामलों में गिरावट भी देखने को मिल रही है। ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि कोरोना का पीक शायद आ चुका है। आपको बता दें कि कल दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री ने भी इसकी पुष्टि की थी। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव की घोषणा के ठीक बाद एक दर्जन से ज़्यादा नेताओं की बगावत से जूझ रही भाजपा ने अपनी पहली सूची में साफ़ कर दिया है कि वो किसी दबाव में अपनी रणनीति बदलने नहीं जा रही है। पार्टी ने अपने सभी प्रमुख नेताओं को चुनाव लड़ाने की रणनीति के तहत मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य को चुनावी मैदान में उतारने का ऐलान कर दिया है। प्राकृतिक सुंदरता से घिरे दुनिया के सर्वश्रेष्ठ क्रिकेट स्टेडियम में से एक हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में है, लेकिन अब एक फुटबॉल स्टेडियम भी इस लिस्ट में शुमार हो गया है, जो केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के लेह में स्थित है। पहाड़ियों के बीच में बना यह खूबसूरत स्टेडियम लेह के सिपतुक में है। खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने शनिवार को लेह के सिपतुक में बने इस खूबसूरत फुटबॉल स्टेडियम का हवाई दृश्य साझा किया। फुटबॉल स्टेडियम समुद्र तल से ग्यारह हज़ार फीट ऊपर बनाया गया है और यह खेलो इंडिया स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर का एक हिस्सा है। भारत मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी ने शनिवार को कहा कि अगले चार से पाँच दिनों के दौरान उत्तर भारत में बेहद घना कोहरा छाया रहेगा। आईएमडी ने अगले दो दिनों के लिए उत्तर पश्चिमी भारत में शीतलहर की भी भविष्यवाणी की है। अगले 24 घंटे में पश्चिमी उत्तर प्रदेश और पश्चिमी मध्य प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में शीतलहर की स्थिति बने रहने की संभावना है।
दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने शनिवार को कहा कि वो पूर्व केंद्रीय रक्षा मंत्री दिवंगत मनोहर पर्रिकर के बेटे उत्पल पर्रिकर का आम आदमी पार्टी में स्वागत करने के लिए तैयार है। केजरीवाल ने ये बातें गोवा चुनाव प्रचार के दौरान पत्रकारों से कही। गोवा विधानसभा चुनाव नजदीक है, सभी पार्टियां डोर टू डोर कैंपेन के जरिए लोगों से अपनी पार्टी के पक्ष में वोट करने की अपील कर रहे हैं। शनिवार को गोवा में घर घर प्रचार के दौरान दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि पूर्व केंद्रीय मंत्री मनोहर पर्रिकर के बेटे उत्पल अगर भारत भाजपा से अलग होना चाहते हैं तो वो उनका आम आदमी पार्टी में स्वागत करने के लिए तैयार है। केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो ने गेल लिमिटेड के निदेशक ई एस रंगनाथन के खिलाफ केस किया है। आरोप है कि ई एस रंगनाथन ने बिचौलियों के जरिए रिश्वत की मांग की है। कहा जा रहा है कि ये रिश्वत पेट्रोकेमिकल उत्पादों पर छूट देने के एवज में मांगी गई है। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि सीबीआई ने इस मामले में दिल्ली और नोएडा में कुछ स्थानों पर छापेमारी भी की है। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में यह भी कहा जा रहा है कि कुल आठ स्थानों पर यह छापेमारी हुई, जिसमें निदेशक का घर भी शामिल है। लता मंगेशकर का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आने के बाद उन्हें मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल के आईसीयू में भर्ती कराया गया था। 8 जनवरी को लता मंगेशकर का कोविड 19 टेस्ट पॉजिटिव आया था, साथ ही उन्हें निमोनिया भी हो गया था। अस्पताल की तरफ से बताया गया है कि लता मंगेशकर के लिए सबसे अच्छे डॉक्टर्स की टीम तैयार की गई है। बीते एक हफ्ते में वो अस्पताल में है। फैंस उनके लिए लगातार दुआएं कर रहे हैं। फिलहाल वो आईसीयू में डॉक्टर्स की निगरानी में है। अभी उनसे किसी को मिलने की इजाजत नहीं है। समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव से में जहां आधा दर्जन से अधिक छोटे दलों से गठबंधन कर प्रदेश में सरकार बनाने के प्रयास में लगी है, वहीं पार्टी के एक नेता ने टिकट न मिलने के गम में रविवार को आत्मदाह का प्रयास किया। टिकट पाने की आशा में लंबे समय से लगे आदित्य ठाकुर ने शरीर पर पेट्रोल डालकर आग लगाने का प्रयास किया। पुलिस ने उनको हिरासत में ले लिया है। यूपी विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान होने के बाद ही प्रदेश की सियासत गर्म चल रही है। हर कोई एक दूसरे को विभिन्न तरीके से घेर रहा है। ऐसे में इंटरनेट मीडिया पर विभिन्न पार्टियों के राजनेताओं पर विपक्षियों और समर्थकों की तरफ से की जा रही आपत्तिजनक टिप्पणी से सियासत की सुगंध दुर्गंध में बदलती जा रही है। ताजा मामला समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव पर आपत्तिजनक पोस्ट करने को लेकर है, जिस पर काफी बवाल हो रहा है। विराट कोहली के टेस्ट कप्तानी छोड़ने के साथ ही एक युग का अंत हो गया है और अब मुख्य कोच राहुल द्रविड़ को एक मजबूत टीम बनाने के लिए बहुत काम करना होगा, जो घर और विदेश दोनों जगह जीत सके। तैंतीस वर्षीय कोहली सात साल तक टीम India के कप्तान रहे और वह अब तक के सबसे सफल भारतीय टेस्ट कप्तान रहे। उनकी कप्तानी में टीम अड़सठ में से चालीस मैच जीत चुकी है। पहले बार 2014 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टेस्ट क्रिकेट में टीम का नेतृत्व किया था। कप्तान के रूप में उनका आखिरी मैच दक्षिण अफ्रीका के केपटाउन टेस्ट में था, जिसमें भारत सात विकेट से हार गया था। निर्वाचन आयोग ने कोविड पाबंदियों के चलते चुनावी राज्यों में नए राजनीतिक दलों के पंजीकरण नियमों में बदलाव करते हुए नोटिस अवधि को 30 दिनों से घटाकर सात दिन तक कर दिया है। आयोग ने स्पष्ट किया है कि पंजीकरण कराने के लिए राजनीतिक दल को अपने गठन के 30 दिनों के भीतर आवेदन देना होता है। आवेदक से पार्टी का प्रस्तावित नाम दो राष्ट्रीय और दो स्थानीय अखबारों में दो दिन प्रकाशित कराने को कहा जाता है।
राजधानी में कोरोना महामारी से लोगों को राहत मिलना शुरू हो गई है। पिछले दो दिनों से लगातार संक्रमितों की संख्या में कमी हो रही है। रविवार को दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन ने कहा कि दिल्ली में सत्रह हज़ार कोविड मामलों की उम्मीद है और लगातार संक्रमितों की संख्या कम हो रही है। तीसरे दिन सत्रह हज़ार तक मामले आ सकते हैं। अफ़गानिस्तान में मानवीय संकट, कुशासन और उथल पुथल के बीच तालिबान ने अफगान नागरिकों से अपने करों का समय पर भुगतान करने का आह्वान किया है। टोलो न्यूज़ की रिपोर्ट के अनुसार उप प्रधानमंत्री अब्दुल सलाम हनफी ने शनिवार को कहा कि जिन अफगानों पर कर बकाया है, उन्हें अफ़गानिस्तान में मौजूदा चुनौतियों से निपटने में मदद के लिए भुगतान करना चाहिए। उन्होंने काबुल में फाइनेंस वीकेंड शीर्षक से आयोजित एक सभा में ये बातें कही। इस सभा में इस्लामिक अमीरात के अन्य वरिष्ठ सदस्यों ने भी भाग लिया। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कोवैक्स के ज़रिए कोरोना वैक्सीन के एक बिलियन डोज की डिलीवरी की जानकारी दी। WHO ने अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल के ज़रिए ट्वीट कर कहा कि अभी अभी कोरोना वैक्सीन के एक बिलियन डोज की डिलीवरी की गई है। इसके लिए हम अपने सभी पार्टनरों के प्रति आभार व्यक्त करते हैं, जिन्हें सहयोग के से यह कार्य सफल हो रहा है। हालाँकि अभी और काम बाकी है। हमें इसके लिए तेज़ी से काम करना होगा ताकि 2022 के मध्य तक सभी देशों में सत्तर फ़ीसदी लोगों को वैक्सीन लग सके। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ने त्रिपुरा और बांग्लादेश को जोड़ने के लिए एक और हाईवे बनाने का फैसला लिया है। इस हाईवे के ज़रिए पड़ोसी देश के कोमिला शहर को त्रिपुरा के उदयपुर से जोड़ा जाएगा। प्रस्तावित परियोजना के लिए प्रारंभिक सर्वेक्षण का काम पहले ही हो चुका है। केंद्रीय सामाजिक न्याय और आधिकारिकता राज्य मंत्री प्रतिमा भौमिक ने शनिवार को बताया कि पीएम मोदी का सपना सड़क मार्ग के ज़रिए बांग्लादेश को भारत से जोड़ना है। दिल्ली एनसीआर में हवा की गुणवत्ता एक बार फिर काफ़ी खराब स्तर पर पहुँच गई है। वायु गुणवत्ता और मौसम पूर्वानुमान और अनुसंधान प्रणाली के मुताबिक रविवार सुबह नापी गई एक्यूआई 301 रही। दरअसल कुछ दिनों पहले हुई बारिश के बाद प्रदूषण में काफ़ी सुधार देखा गया और एक्यूआई 100 से नीचे चली गई थी। समान नागरिक संहिता पर दिल्ली हाईकोर्ट में लंबित अर्जियों को सुप्रीम कोर्ट में स्थानांतरित करने के लिए शीर्ष अदालत में तीन याचिकाएँ दायर की गई। याचिकाकर्ताओं का कहना है कि इससे मुकदमेबाजी की अधिकता से बचा जा सकता है और अंतिम निर्णय सुनिश्चित हो सकेगा। स्थानांतरण याचिकाएँ अंबर जैदी, निगहत अब्बास और दानिश इकबाल की तरफ़ से दायर की गई। इन तीनों की समान नागरिकता संहिता लागू करने की मांग वाली अलग अलग याचिकाएँ दिल्ली हाईकोर्ट में लंबित है। उत्तर प्रदेश में नेताओं का एक पार्टी से दूसरी पार्टी का दामन थामने का सिलसिला जारी है और आज भाजपा के सहयोगी दलों के कई नेता समाजवादी पार्टी में शामिल हो गए हैं। पार्टी अध्यक्ष अखिलेश यादव ने आज योगी सरकार में कैबिनेट मंत्री रहे दारा सिंह चौहान के साथ ये बन गई है। भारतीय लोग इंटरनेशनल टूर करने के बजाय अपने देश के किसी बेहतर टूरिस्ट जगहों पर जाना ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। भारतीय यात्रियों के लिए गोवा सबसे पसंदीदा पर्यटन स्थल है, जबकि मनाली इस मामले में दूसरे नंबर पर है। ओयो ट्रैवलोपीडिया के सर्वे में ये बात सामने आई है। सर्वे के मुताबिक गोवा के बाद भारतीयों का दूसरा पसंदीदा स्थान मनाली है। ओयो ट्रैवलोपीडिया ओयो का वार्षिक उपभोक्ता सर्वे है। इसमें ओयो के प्रयोगकर्ताओं के बीच उनकी यात्रा के पसंदीदा स्थलों की जानकारी ली जाती है। गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत रविवार को दिल्ली के लिए रवाना हुए हैं। उम्मीद है कि सावंत आज भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के साथ बैठक कर सकते हैं। कहा जा रहा है कि तटीय राज्यों में आगामी विधानसभा चुनाव के लिए उम्मीदवारों की लिस्ट को आज अंतिम रूप दिया जा सकता है। सीएम सावंत ने पहले मीडिया से कहा था कि पार्टी का संसदीय बोर्ड सोलह जनवरी को चुनाव के लिए उम्मीदवारों के नाम को अंतिम रूप देगा।
कृषि कानून और अन्य मांगों पर किसान और सरकार के बीच सहमति के बाद आंदोलन स्थगित हो तो हुआ, लेकिन संयुक्त किसान मोर्चा ने सरकार को लेकर नाराजगी व्यक्त की है। मोर्चा की हुई समीक्षा बैठक में किसानों ने आगे की रणनीति बताते हुए कुछ बड़े फैसले किए हैं। इस बैठक में संयुक्त किसान मोर्चा के सभी नेता शामिल रहे। बैठक के बाद किसानों ने यह फैसला लिया है कि सरकार ने अभी तक हमारी मांगों पर काम करना शुरू नहीं किया है, इसलिए इकतीस जनवरी को देश भर के जिलों, शहरों और ब्लॉक में वादा खिलाफी दिवस मनाया जाएगा। साथ ही सरकार के खिलाफ पुतले भी फूके जाएंगे। इस बार ब्रिटिश खुफिया एजेंसी एम आई फाइव ने आरोप लगाते हुए ब्रिटेन की संसद तक चीन की घुसपैठ का दावा किया है। उसने चेतावनी जारी करते हुए कहा कि चीन की एक नागरिक ने ब्रिटेन की संसद में अपनी पैठ जमा ली है। उसका मकसद ब्रिटेन की अंदरूनी राजनीति में दखल देना है। खुफिया एजेंसी का दावा है कि चीन की नागरिक शी जिनपिंग सरकार के लिए काम कर रही है। शनिवार को जैसलमेर के मिलिट्री स्टेशन में आयोजित एक कार्यक्रम में दुनिया का सबसे बड़ा तिरंगा लगाया गया। 225 फीट लंबा और 150 फीट चौड़ा खादी से बने तिरंगे को बैटल एक्स डिवीजन के GOC major general Yogendra Singh Maan ने बटन दबाकर डिस्प्ले किया। इस दौरान सेना के कई अधिकारी, जैसलमेर वायुसेना station commander group captain A S Pannu, Jaisalmer के पूर्व महारावल चैतन्य राज सिंह ने और नाचना ठाकुर विक्रम सिंह मौजूद रहे। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है रामू कुमार, श्याम नंदन कुमार, प्रभात सिंह, प्रभा कुमारी, प्रशांत कुमार, सोनिया कुमारी, दिलशाद आलम, प्रहलाद जोशी, कुश कुमार, कुमार संजय, रवि कुमार, सूरज कुमार, सूर्यकांत सिंह, सोना कुमारी। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार भारतीय टीम के कप्तान विराट कोहली का कप्तानी के पद से हटने का असर भारतीय टीम पे पड़ेगा या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।